नमस्कार दोस्तों, rkelectronic jharkhand channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम ये bluetooth repair करेंगे। दोस्तों, ये हमारी ब्लूटूथ है। दोस्तों, इसको कस्टमर ने खुद से ख़राब करके रखा हुआ आप देख सकते हैं। ये जो चार्जिंग पिन है, ये जो चार्जिंग पिन है, ये बिल्कुल इसमें है ही नहीं। बिल्कुल नज़दीक करके आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं अंदर की जो कनेक्शन वायर है वो बिल्कुल साफ साफ रेड वाली नज़र आ रही है। तो इसमें चार्जिंग socket है ही नहीं, बिल्कुल ख़राब करके रखा हुआ है, तोड़ के फेंक दिया है इसको अपने से, इसमें आयरन वगैरह लगा करके ख़राब कर किया हुआ है। तो दोस्तों, इसमें हम नया चार्जिंग socket लगाएंगे। तो दोस्तों आइए सबसे पहले इसे खोलते हैं और चार्जिंग socket कैसे लगाना है वो आज हम सीखते हैं। दोस्तों दोस्तों अगर आप इस चैनल को अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी और पहुंचती रहेगी। तो क्योंकि ऐसा ही repairing, Bluetooth repairing, electronics repairing की हर तरह की वीडियो हमेशा अपलोड करता हूं। तो आइए दोस्तों, इसको हम चार्जिंग socket लगाएंगे और इसे सबसे पहले हम खोल लेते हैं। बिल्कुल पतला स्टार पेचकस ले लेना है प्लस की। दोस्तों, ये जो दो दिख रही है वाइट, ये दोनों स्पीकर है इसकी। दोस्तों, ये हमारी स्क्रू खोल दिए हैं और एक पतला पेचकस की मदद से हल्का हल्का पुश करेंगे। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आधा अधूरा में देखने से समझ में आएगा नहीं, क्योंकि इसकी जो चार्जिंग socket है बिल्कुल पतली ट्रैक में सोल्डिंग होती है और बिल्कुल पतली पतली बारीक सी रहती है। तो ज़्यादा मोटा इसमें सोल्डिंग आयरन लगेगा भी नहीं। ज़्यादा मोटा सोल्डिंग आयरन आपको इसमें मात्र 25 वाट से नीचे का ही नीचे का ही आयरन लेना है। ज़्यादा आयरन, मोटा आयरन लेने, हैवी आयरन लेने से आपका ट्रैक ख़राब हो सकता है। तो अभी हम 25 वाट की आयरन मेरे पास है, अभी हम उससे सोल्डिंग करके दिखाएंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा ये खुल चुका है और ये हमारी जो अंदर की आसमानी कलर की जो है ब्लू, ये हमारी बैटरी है और ये हमारी देख लीजिए आप, ये इसकी पीसीबी है। और देख लीजिए दोस्तों, इसमें चार्जिंग socket है ही नहीं, कस्टमर ने इसे खुद से ख़राब करके रखा हुआ था। देख लीजिए आप, ये देखिए इसमें यहाँ पे चार्जिंग socket नहीं है। आपको हम फिर से एक बार दिखाता हूँ। ये देखिए कैसा इसमें प्रिंट ख़राब करके रखा हुआ है इसका ट्रैक, ये देख लीजिए आप, बिल्कुल ख़राब करके रखा हुआ। तो आज हम इसे सही करेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों इसका जो सोल्डिंग जो लगा हुआ है, एक्स्ट्रा सोल्ड जो किया हुआ है, उसे हम सबसे पहले सोल्ड आयरन की मदद से ही हम साफ़ कर लेंगे। और इसे हम चार्जिंग socket लगाएंगे। दोस्तों इसे हम चार्जिंग socket जो है वो हम लगाएंगे, तो आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसमें हमारी ये वाली चार्जिंग socket लगी हुई थी इसमें, आप देख सकते हैं इसे। आपको हम एक बार क्लीन क्लियर करके कैमरे कैमरे सामने रख करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, आपको यहाँ से क्लियर नहीं नज़र आ रहा है, हम इसमें यहाँ पे रख के दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, तो ये जो हमारी चार्जिंग socket है ये अब हमारी नहीं लगेगी। इसलिए नहीं लगेगी दोस्तों कि यहाँ की जो ट्रैक है, यहाँ की जो ट्रैक है ये बिल्कुल निकल चुकी है, यहाँ पे ट्रैक नहीं है। तो दे, अब देख सकते हैं बिल्कुल ट्रैक यहाँ पे है ही नहीं। तो दोस्तों इसमें इसके जगह पे हम ये वाली चार्जिंग socket लगाएंगे, ये वाली चार्जिंग socket लगाएंगे हम। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें डायरेक्ट ये वाली जो चार्जिंग socket है ये हमारी नहीं लगेगी, तो इसमें हम जम्फर लगाएंगे, क्योंकि इसमें जगह तो होती नहीं है। पहले वाली जो socket थी वो छोटी थी और ये, ये socket हमारी बड़ी है, तो इसे हम इसकी कैबिनेट जो है कहीं भी हम छेदा करके इसको टाइट कर सकते हैं। और इसमें हम जम्फर के माध्यम से दो तार सोल्ड कर देंगे और कनेक्शन देंगे हम। देख लीजिए ये हमारी जम्फर वाली तार है, तार है, देख लीजिए आप। तो हम इसे सबसे पहले इसमें जम्फर लगाएंगे। आपको बिल्कुल हम कैमरे को सामने करके दिखाएंगे, देख सकते हैं आप। ये हमारी वहाँ पे ये पॉजिटिव वाली है। अब हम ग्राउंड सोल्ड करेंगे। ये हमारी वाइट तार जो है वो हमारी ग्राउंड की है।
ये देख लीजिए, ये में हमारी जम्फर लग चुकी है। अब हम दोस्तों इसमें चार्जिंग सॉकेट जो है वो हम सोल्ड करेंगे। दोस्तों आपको वीडियो में बने रहें। दोस्तों इसमें आपको सिखाने के लिए मुझे अगर आपको कुछ नया सीखना है और कुछ जानना है दोस्तों तो आप मेरा कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में भी आप मुझे राय दे सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारी जम्फर बिल्कुल ओके हो चुकी है। अब हम इसे मोबाइल चार्जर के माध्यम से कनेक्ट करेंगे, देख लीजिए। अब हम इसे सप्लाई नाप करके दिखाएंगे आपको। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए दोस्तों, आपको हम मल्टीमीटर में भी दिखाएंगे आपको। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए दोस्तों, आपकी सप्लाई हम आपको दिखाते हैं। ये देख लीजिए, यहाँ तक तो हमारी सप्लाई आ रही है। अब हम अब हम आगे देखना है। अब इसकी ट्रैक कहीं और कटी हुई तो नहीं है, हम ट्रैक भी चेक कर लेते हैं। इसके आगे रेक्टिफायर आईसी लगा हुआ है। तो दोस्तों इसे हम चार्जिंग सप्लाई तो मेरी आ रही थी। अब हम इसे चार्ज चार्जिंग सॉकेट फिर से लगा करके देखते हैं। ये देखिए, ये देख लीजिए, ये हमारी चार्जिंग एलईडी जल रही है दोस्तों, आप देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये हमारी चार्जिंग ऑन हो चुकी है। तो हमारी चार्जिंग सॉकेट तो कामयाब हो गई है दोस्तों। अब इसे हम ऑन करके भी देख लेते हैं, आपको हम इसे ऑन करके भी दिखाएंगे। दोस्तों इसे हम, ये ब्लूटूथ काफ़ी दिन से रखा हुआ था, तो इसे हम कुछ देर चार्ज के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारी बैटरी कुछ चार्ज हो जाए, फिर हम ऑन करेंगे। अभी ऑन हो नहीं रही है, मेरी चार्जिंग तो ओके है। अब इसे हम सबसे पहले अब सेट कर लेंगे और सेट करने के बाद आपको हम दिखाएंगे ऑन करके।
तो दोस्तों हमारी कुछ देर हम चार्ज इसमें दो मिनट लग, लगभग लगा चुके हैं। तो अब हम इसमें फिर से हम स्विच ऑन करके आपको दिखाएंगे। देख सकते हैं आप, ये देखिए दोस्तों हमारी बुल्लू, इसकी आवाज़ भी आप सुन चुके हैं।
Bluetooth mode.
तो ये हमारी ब्लूटूथ ऑन हो चुकी है और हमारी चार्जिंग भी ऑन है। तो दोस्तों ये हमारी कामयाब हो चुकी है चार्जिंग सॉकेट, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो देख लीजिए दोस्तों, इसमें हमारा सिग्नल भी दे रहा है लो बैटरी की, तो इसे हम चार्ज कर लेंगे।
Low battery, please charge.
तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अगर अच्छा लगा तो दोस्तों एक कमेंट्स आप ज़रूर कर दीजिएगा और साथ में दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर नहीं किए हैं तो, और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहेगी दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।